N F T non fungible tokens. आपने हाल के दिनों में यह नाम कई बार सुना होगा एंड आपके मन में सवाल आता होगा कि आखिर NFT है क्या एंड आखिर लोग क्यों इसके पीछे पागल बने हुए हैं। एंड आपको यह जानकर और भी ज़्यादा हैरानी होगी कि अभी जो आप स्क्रीन पर इमेज देख रहे हो, इसे एक NFT आर्ट के तौर पर करीब 11.75 मिलियन यूएस डॉलर में बेचा गया है। एंड अब जो आप स्क्रीन पर इमेज देख रहे हो, इसे एक बीपल नाम के आदमी ने बनाया है एंड इसे करीब 69 मिलियन यूएस डॉलर में खरीदा गया है। एंड बस इतना ही नहीं, इन NFT आर्ट के ओरिजिनल क्रिएटर्स को लाइफ टाइम तक रॉयल्टी इनकम मिलती रहेगी। मतलब जब तक इन NFT आर्ट्स को खरीदा और बेचा जाएगा तब तक इनके ओरिजिनल क्रिएटर्स को पैसे मिलते रहेंगे। एंड बस ये दो नहीं है, ऐसे ना जाने कितने NFT आर्ट्स है जिन्हें लाखों में नहीं बल्कि करोड़ों में बेचा गया है। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं NFT के बारे में एंड आप ये भी जानना चाहते हैं कि आप किस तरह से NFT को क्रिएट कर सकते हैं एंड किस तरह से उसे सेल कर सकते हैं, then welcome to the video titled how to create and sell NFT by just using your smartphone. तो NFT का फुल फॉर्म होता है नॉन फंगिबल टोकन्स। यहाँ पे नॉन फंगिबल का मतलब है नॉन रिप्लेसेबल, मतलब ऐसी चीजें जिन्हें उन्हीं के सिमिलर चीजों से रिप्लेस ना किया जा सके। फॉर एग्जाम्पल अगर हम ताजमहल को ले लें या फिर मोनालिसा की पेंटिंग को ले लें, ये सभी नॉन रिप्लेसेबल है। भले ही हम आज के टेक्नोलॉजी की मदद से ताजमहल जैसा एक और स्ट्रक्चर क्रिएट कर सकते हैं या फिर मोनालिसा की पेंटिंग को कहीं से भी डाउनलोड करके प्रिंट करवा के अपने घर पर लगा सकते हैं, बट फिर भी ये ओरिजिनल ताजमहल और ओरिजिनल मोनालिसा की पेंटिंग को रिप्लेस नहीं कर पाएंगे क्योंकि वे दोनों खुद में ही यूनिक हैं एंड इसीलिए वे दोनों नॉन रिप्लेसेबल हैं। चलिए अब हम इसे एक और सिंपल एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं, आप ज़्यादा अच्छी तरह से समझ पाओगे। तो मान लीजिए मेरे पास एक सौ रुपए का नोट है जिसे मैं दूसरे किसी सौ रुपए के नोट से अगर रिप्लेस कर दूंगा तो उसकी वैल्यू में कोई भी चेंज नहीं आएगी। बट अगर मैं अपने हंड्रेड रुपीज के नोट पर अपना सिग्नेचर कर दूं देन यह जो मेरा नोट है यह यूनिक बन जाएगा। मतलब अगर मैं चाहूँ तो अभी भी इसे एक्सचेंज कर सकता हूँ एंड सौ रुपए का दूसरा नोट ले सकता हूँ, इसकी वैल्यू में कोई भी चेंज नहीं आएगी। बट मुझे कभी भी कोई ऐसा नोट नहीं मिलेगा जिस पर मैंने सिग्नेचर किया हुआ हो एंड इसीलिए यह नोट एक नॉन फंगिबल नोट बन जाएगी। तो हमने नॉन फंगिबल के बारे में तो जान लिया एंड अब हम चलिए समझने की कोशिश करते हैं टोकन्स को। सो बेसिकली टोकन्स को आप कह सकते हो सर्टिफिकेट ऑफ ओनरशिप। मतलब अगर आप इंटरनेट पर किसी चीज के मालिक हो देन टोकन्स एक तरीका है यह बतलाने का कि आप ही उस चीज के असली मालिक हो। चलिए इसे भी हम एक और एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए आप एक बाइक खरीदते हो एंड कोई आपसे आकर के पूछता है कि क्या प्रूफ है कि यह बाइक तुम्हारी है, देन आप यह प्रूफ करने के लिए क्या करोगे? आप सिंपली उसे अपने गाड़ी के पेपर्स दिखा दोगे जिसमें आपका नाम, गाड़ी के रजिस्ट्रेशन नंबर जैसे डिटेल्स लिखे हुए होंगे एंड उसे पता चल जाएगा कि हाँ ये गाड़ी आपकी ही है। एंड इसी तरह से अगर आपके पास कोई डिजिटल आर्ट है, जैसे कि कोई वीडियो है, कोई इमेज है, कोई ऑडियो है एंड आप चाहते हो कि पूरी दुनिया यह जाने कि आप ही उस स्पेसिफिक आर्ट के ऑनर हो, देन आप उसके लिए एक टोकन क्रिएट कर सकते हो जिसे NFT के रूप में जाना जाएगा। NFT के बारे में मैं आपको एक और बात बतलाना चाहूँगा कि ये पूरी तरह से काम करती है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पर, वही टेक्नोलॉजी जिस पर क्रिप्टो करेंसी काम करती है। एंड यही कारण है कि अगर आपकी NFT सेल होती है देन आपको इथेरियम के रूप में पे किया जाता है जो कि एक क्रिप्टो करेंसी है। तो अभी हमने जाना NFT के बारे में, तो चलिए अब हम ये भी जान लेते हैं कि हम किस तरह से NFT को क्रिएट कर सकते हैं एंड किस तरह से सेल कर सकते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको अभी बतलाया कि यह पूरा सिस्टम काम करता है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पर एंड आपको इसमें क्रिप्टो करेंसी के रूप में पे किए जाते हैं एंड इसीलिए आपको जरूरत होगी एक क्रिप्टो वॉलेट की जिसको आप अपनी NFT में कनेक्ट कर सको।
एंड मेटामास्क नाम की एक क्रिप्टो वॉलेट है जिसको सबसे बेस्ट माना जाता है, इसलिए हम उसी को डाउनलोड करने वाले हैं।
तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर जा करके मेटामास्क को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। एप्लीकेशन ओपन होने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। आपको सिंपली गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर क्रिएट अ न्यू वॉलेट पर क्लिक कर दें।
क्रिएट अ न्यू वॉलेट पर क्लिक करते ही आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा जिसमें आपको मेटामास्क के लिए एक पासवर्ड जनरेट करना है। एंड मेटामास्क जो है वो फोन पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग अलाउ नहीं करता है फॉर सम सिक्योरिटी रीजंस, इसीलिए मैं इस प्रोसेस को रिकॉर्ड नहीं कर पाया। ओके, तो जब आप मेटामास्क के लिए पासवर्ड क्रिएट कर लो then आपके सामने कुछ वर्ड्स या फिर कुछ फ्रेज ओपन होंगे। सिंपली आपको उन वर्ड्स को या फिर उन फ्रेज को कहीं पर लिख कर अच्छे से रख लेना है, क्योंकि मान लीजिए अगर आप फ्यूचर में कभी मेटामास्क का पासवर्ड भूल जाते हो then आपको ये सारे वर्ड्स पूछे जाएंगे लॉगिन प्रोसेस के लिए। एंड अब आपको अपना ब्राउजर ओपन कर लेना है एंड आगे की प्रोसेस करनी है।
सो अब आपको अपने ब्राउजर में जाकर के टाइप करना है OpenSeas dot I O. OpenSeas एक NFT मार्केट प्लेस है जहां पर आप डिजिटल एसेट्स को सेल एंड बाय कर सकते हो। एंड यही वह वेबसाइट है जहां पर हम अपनी NFT आर्ट को सेल करने वाले हैं। यहाँ पर NFT create करने से पहले ही आपको इस वेबसाइट को अच्छे से एक्सप्लोर कर लेना है ताकि आप यह पता लगा सको कि यहाँ पर किस तरह की NFTs बिक रही हैं, किन प्राइसेस पर बिक रही हैं या फिर यहाँ पर ट्रेंडिंग क्या चल रहा है। सो, एक बार आप इस वेबसाइट को अच्छे से एक्सप्लोर कर लो, देन आपको फिर से एक बार बैक आना है एंड यहाँ पर क्रिएट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको अपने मेटामास्क अकाउंट को कनेक्ट करने को कहा जाएगा। कनेक्ट करने के लिए मेटामास्क पर क्लिक करें एंड नीचे फिर से मेटामास्क को क्लिक कर दें। सो, जैसा कि मैं वीडियो की शुरुआत में ही बता चुका हूँ कि मेटामास्क जो है वो फ़ोन पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग अलाउ नहीं करती है, इसलिए मैं कुछ इस तरह से रिकॉर्ड करके आपको दिखला रहा हूँ। अगर आपको वीडियो की क्वालिटी थोड़ा इधर उधर लगे देन मैनेज कर लेना। सो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर आपको उस इमेज को अपलोड करनी है जिसे आप NFT में कन्वर्ट करना चाहते हो। सो इमेज अपलोड करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पर आपको अपनी NFT को एक नाम देना है। सो, क्योंकि यह इमेज एक वाटरमेलन की तरह दिखाई दे रही है इसलिए मैं अपनी NFT का नाम भी वाटरमेलन रखने वाला हूँ। सो, अपनी NFT को नाम देने के बाद आपको नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक्सटर्नल लिंक का ऑप्शन मिलेगा, मतलब अगर आपकी कोई पर्सनल वेबसाइट है देन आप यहाँ पर दे सकते हो। और थोड़ा नीचे आने पर आपको मिल जाता है डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन, जहाँ पर आपको अपनी NFT के लिए एक अच्छे से डिस्क्रिप्शन लिखनी है। सो, फिलहाल के लिए मैंने जो इस NFT का टाइटल लिखा हुआ था उसी को मैं यहाँ पर कॉपी कर दूंगा। सो, उसके नीचे आपको मिलेगा अनलॉकेबल कंटेंट का ऑप्शन। सो, अगर आप इसे ऑन रखते हो देन इसका मतलब है कि आपके NFT को सिर्फ वही लोग देख पाएंगे जिन्होंने आपके NFT को खरीदा हुआ है। एंड अगर आप इसे ऑफ कर देते हो देन सभी लोग आपके NFT को देख सकेंगे। एंड उसके नीचे आपको मिल जाता है ब्लॉकचेन का ऑप्शन, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, इसे ओपन करने पर आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे, इथेरियम और पॉलीगन का। सो, अगर आप इथेरियम को सेलेक्ट करोगे देन आपको गैस फी मतलब एक तरह का चार्ज पे करना पड़ेगा। बट अगर आप पॉलीगन को सिलेक्ट करते हो देन आप यहाँ पर फ्री में अपनी NFT को सेल कर पाओगे। सो पॉलीगन को सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे जाकर के क्रिएट बटन पर क्लिक कर देना है।
सो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरी इमेज की NFT create हो चुकी है, बट अभी हमारा काम पूरा नहीं हुआ है। हमें इसे सेल करने के लिए इसकी लिस्टिंग करनी होगी। सो नेक्स्ट पेज में आपको सेल का बटन मिल जाएगा, आपको सिंपली उसी बटन पर क्लिक कर देना है। सो यहाँ पर आपको अपनी NFT की प्राइसिंग लिखनी है कि आप किस प्राइस पर अपनी NFT को सेल करना चाहते हो। सो प्राइसिंग सेट करने के बाद आपको उसी पेज में कंप्लीट लिस्टिंग का ऑप्शन मिलेगा जिसे आपको सेलेक्ट करना है। एंड नेक्स्ट पेज में जाकर के आप फिर से अनलॉक पर क्लिक कर दें। एंड नेक्स्ट पेज में आपको फिर से नीचे एक साइन इन का ऑप्शन मिलेगा, मतलब यहाँ पर फिर से आपको अपने मेटामास्क अकाउंट को साइन इन करना है। एंड यहाँ पर साइन इन करते ही आपकी NFT सेल होने के लिए रेडी हो जाएगी।
तो आज की वीडियो में आपने जाना NFT के बारे में एंड आपने यह भी जाना कि आप किस तरह से NFT को क्रिएट एंड किस तरह से NFT को सेल कर सकते हैं। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक कर दें। अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं वहां पर जवाब देने की कोशिश करूंगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी आगे आने वाली वीडियो की अपडेट टाइम टू टाइम मिलती रहे।